नमस्कार मैं जोती श्रवास्तव आप देख रहे हैं से न्यूज भारत जनपतकानपूर देहाद के रनिया कजबे के लोगों को शुद्ध वातावरन मिलना मुश्किल हो गया है रनिया इंडस्ट्रियल एरिया में स्थित मंटोरा ओयल की फैक्टरी लोगों की जान से खिलवाड कर रही है दरसले कमट्री रिफाइन बनाती है और यहाँ पर केमिकल का खोब उप्योग होता है केमिकल युक्त पानी को रात के अंधेरे में टांकर में भरकर फैक्टरी से दूर बाट साथ शिवाजी नगर कजबे की बीच एक बाउंडरी वॉल के अंदर प्लोट में छोड़ दिया जाता है ऐसे कई टेंकर अंधिरे का सहारा लेकर केमिकल यूगत पानी फैक्टरी से लाकर बाहर छोड़ते हैं इस्थानिय लोगों का कहना है कि ये पानी इतना बद्बूदार है कि हम लोगों को रहने में भी अब बहुत दिक्कत होने लगी है दर है कि ये वातावरन हमारे नन्य बच्चों के लिए खतरनाक साबित ना हो जाए लेकिन करें भी तो क्या करें घर छोड़ कर जाएं तो कहां जाएं हैरान कर देने वाली बात ये है कि ये कारणामा कई सालों से होता चला रहा है उसके बाद भी जिमदार अधिकारी बेखबर होकर इसी कमरों में बैठे हुए है और बड़ी बड़ी कमपनिया अपनी मनमानी कर रही है केमिकल युक्त जहरीला पानी खोले में छोड़कर वातावरन को दूशित कर रही है रनिया और द्योगिक शेतर में सेकड़ों की तादाद में कमपनिया है जो नियमों को ताक पर रखकर चलाई जा रही है विभागी अवसरों की साथगाट की वजब से कारुबारियों के होसले बुलंद है हैरत की बाद तो ये है कि प्रदूशन नियंतरन बोट का शेतरे दफ्तर रनिया और द्योगिक शेतर में ही बना हुआ है प्रदूशन नियंतरन बोट के शेतरे अधिकारी और उनका भारी भरकम स्टाफ है उसके बाद भी शेत्र में किस तरीके की गतिविधियां हो रहे हैं वा उससे वाकिफ नहीं है या यू कहें कि वाकिफ ना होने का ढोंग कर रहे हैं रनिया कजबे के रहने वाले लोगों का कहना है कि प्रदूशन विभाग से लेकर जिलादिकारी तक खूब शिकायते होती हैं लेकिन सुनने वाला कोई अफसर दिखाई नहीं देता कानपुर्दिहाद के रनिया कजबे में रहनाब लोगों के लिए सहच नहीं है रह गया है क्योंकि रनिया का वातावरण इतना दूशत हो चुका है कि आधे से जादा अबादी अकसर बिमार ही रहती है कहीं शेतर में उड़ रही राखी से लोगों की आखे खराब हो रही है तो कहीं जहरीला धुआ सांसों में उतर रहा है हालात यह हैं कि पूरे शेतर का पानी तक दूशत हो चुका है अगर हाल गया ही रहे तो कुछ सालों में जमीन भी बंज़र हो जाएगी लेकिन जमीदार इन सबसे बेखबर बड़ी बड़ी कम्पनियों की हां में हां मिलाते नज़र आ रहे हैं यह सुबह साम जो है कि ट्रेक पल्टा जाता है और इसको बंदगरा दिया जाए क्योंकि जब पानी निकलता है तो पीला रहता है वाल्तियों में भी बड़ा रहता है दूसीत पानी है तो हम यह चाहेंगे यह जो एक फैक्टी मंतुरा वालों से कहा जाए और यहां का केंक कि दालें तो आप लोग्या बाद या बीमारी का भी खत्रा है वे इसे हम लोगो बचाओ का दिकने का ज़िए चाहिए तो दूसीत पानी पर दाबरम लोग लोग पी रहे हैं और बच्चे भी मार होंगे यह पानी केमकलका है इसलिए जो है कि इसका लिना कुछ कदाया है च यह चाहते हैं यह पानी बंद हो जाएगा तो यहां से मतलब है भी मारी दूसरी पानी हो जाएगा दीदे दीदे तो लोग यह तो अच्छ ताकि यह चाहिए मेरा नाम उक्रिश गुपता है जी और मैं यहां का निवाशी हूं घर भी है और मैंने बोहर करवाया लेकिन पानी क्या करें वह पीला निकलता है वही बच्चे पी रहें वहीं हम लोग पी रहें कहां से पानी आएगा पता हो तो क्या लगता पानी किस तरीके डेली डाला जाता है क्या फंदा भीश टैंकर डेली आता है चार बद तीन बज़े से चालू होता है और वह उधर गेट बना है वहाँ ही से घुझ घुझ के बस पलताया जाता है जो रिफाइंड का कचड़ा निकलता है ना वानी का जी वो पानी यह डाला जा रहा है और हमारे पानी में रिफाइंड की जलत भी आती आप चाहो तो देख सको तो आप पानी पी नहीं पा रहे हैं इसका मदला मजबूर हैं मजबूर है आपका जब अनल चलाते हैं तो क्या कैसा लगता है पानी किस तरीके से आता है यह समझो कि जब हम उससे 5-6-7-8 बालती पानी निकलते हैं तब जाके पानी निकलता हूँ भी महग मारता है बहुत तेजी किसी तरह है माल पीना तो पड़ेगा पड सबस्कों मजबूद मतलब तो चाहते हैं किस मजबूदार पानी किस अच कह़से ंचे सबस्क्राइब पानी करें जी कब डाला जाता है तो पी यह दूस के फञब अटीपानी बदूक हैं तो तो अप बदमू दार पानी यूज कर रही हैं तो जब 5-6 लड़ती पानी च नास लेने में भी दिक्कत होती होगी कि मैं क आती है कहते हैं सुद्ध हवा और सुद्ध पानी स्वस्त जीवन के लिए पहत जरूरी होता है लेकिन कानपुर्देहात के रनिया में दूसित हवा और पानी पूरी तरीके से प्रदूसित होता जा रहा है रनिया कश्बा के जो वासी हैं यहाँ पर बदबुदार हवा और दूसीत पानी में रहने को मजबूर है यहाँ फैक्टियों से निकलने वाला केमिकल युक्ट पानी, हवा और पानी दोनों को दूसीत कर रहा है ऐसे गंभीर मामले में जिले के जिम्मेदार अधिकारी जाच कर कारवाही का हवाला देते नजर आ रहे हैं सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस बढ़ते पर दूसर से रनिया कश्मे के वाशियों को कौन बचाएगा ये देखने वाली बात होगी कान परदेहाच से सीन्यूस समधाता दीपक श्रवास्ताप की रिपोर्ट फलाल इस खास रिपोर्ट में बसतना ही देशतोनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहे हैं सीन्यूस भारत